नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे ईयरफोन की। जी हाँ, ईयरफोन। आजकल का ज़माना बहुत आगे बढ़ चुका है। आज के ज़माने की ऐसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है जिसकी मदद से हम अपनों से दूर, कोसों दूर बैठे आदमी से भी बात कर सकते हैं, सिर्फ मोबाइल की वजह से। लेकिन जहाँ कोई चीज़ का फ़ायदा होता है, वैसे ही उस चीज़ का नुकसान भी होता है। जैसे कि मोबाइल से हम कई तरह के काम घर बैठे ही कर सकते हैं, लेकिन अगर मोबाइल को दिन भर इस्तेमाल किया जाए तो इसका सीधा रेडिएशन हमारे दिल, दिमाग और हमारे शरीर पर इफ़ेक्ट करता है। जैसे कि मोबाइल को ज़्यादा इस्तेमाल करने से नुकसान होता है, वैसे ही ईयरफोन का इस्तेमाल करने से भी आपको ऐसी नुकसान हो सकता है, जिसे जानने के बाद आप एयर ईयरफोन का इस्तेमाल करना छोड़ सकते हैं। आइए जानते हैं ईयरफोन का इस्तेमाल करने से कैसे नुकसान होते हैं। कई लोग सारे दिन कान में ईयरफोन लगाने के बाद भी मोबाइल की आवाज़ इतनी बढ़ा देते हैं कि मोबाइल के सिवा उन्हें किसी और चीज़ की आवाज़ सुनाई ही नहीं देती, और ऐसा करने से कान का पर्दा कंपन करने लगता है और धीरे धीरे हम दूर की आवाज़ सुनने की क्षमता को खो देते हैं। जब कोई भी व्यक्ति अपने कान में ईयरफोन लगाता है तो ये अपने कान की पैंसठ डेसिबल तक की आवाज़ को सहन कर सकते हैं, लेकिन जब कोई आदमी ईयरफोन का इस्तेमाल करता है तब उसके कान में सौ से ज़्यादा डेसिबल तक की आवाज़ सुनाई देती है, जिससे कि हमारे कान को इतना नुकसान होता है कि ज़्यादा ईयरफोन का इस्तेमाल करने से हमारे कान के पर्दे फट सकते हैं और आप बहरे भी हो सकते हैं। कई सारे लोगों को आदत होती है कि जब उन्हें नींद नहीं आती तब वो रात के समय कान में ईयरफोन लगाकर सोने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप नहीं जानते होंगे कि नींद ना आने की सबसे बड़ी समस्या यही है कि आप ईयरफोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपके कान पर तेज़ आवाज़ का असर पड़ता है और नींद नहीं आने की समस्या हो जाती है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप ईयरफोन का इस्तेमाल कम से कम करेंगे और अपने कान को सुरक्षित बनाए रखेंगे। तो आप ऐसी ही रोचक जानकारी प्राप्त।